बिस्मिल्ला रह्मानी रहीम असलाम लेकूँ वैलकम तुमाई यूटूब चैनल हमने स्टार्ट किया हुआ है पाकस्तान ओफ एर को आज उसका लेक्चर नमबर 16 है आज का जो टापिक है वो है रॉयलेट एक्ट 1990 फर्स्टली हम मूफ करते हैं बैग्रॉंड आफ रॉयलेट इस वार वन के सार्ट अप्राइसिंग अगेंस बिरिटिश इन इंडिया अब क्या हुआ कि जो जन्गर्वे जीम अवल थी उसमें जो बिरिटिश था वो जिर्मन से लड़ा था और जो बिरिटिश इंडिया था उसके पास रॉट जो लोग तें उनके मोका आ गया था वो टो इस जिंसले में फिर क्या होगी इंडिया में बिडिश के खलाफ अपराइजिंग शुरू हो गई कि हम अपनी गवणने कुद बनाएंगे जब एक situation create होगी तो British had special emergency power to deal with the troublemaker तो उसके लिए अब जब एक situation बन चुकी है, अपराइजिंग स्टार्ट होगी है तब British को कोई ऐसी मेर्स थे, ऐसी emergency मेर्स लेके आने थे जिससे वो इस trouble को, जो trouble create होगी है, इसको क्या कर सेके? overcome कर सेके या इसको corrupt कर सेके 10 December 1917, Government of Coynta committee of six members, head by Citri Rollet अब क्या क्या हुन्होंने फीरे 10 December 1907 कोना, एक committee उनाई जिसके 6 members थे, और जिसका head कोन था, सर्च Citri Rollet और उस committee को हम Rollet committee भी कहते हैं अक सरा कासम से MCQ रूजा आजाता है, कर Rollet committee कोन सी थी तो जो सर्चिटनिं के committee थी, वही Rollet committee थी और उनकी सरब्राही के एंडर जो committee थी, वह कोन सी committee थी Rollet committee थी और उनहीं के नाम से इस committee को नाम भी रखिया गया था परी, in order to control the growing nationalists of search in the country अब एक committee बना दी गया है, वह किसलिए बनाएंगे है, कि यह जो अप्राइजिंग हो गया है, इसको control कहना है एक act passed किया गया, किसकी recommendation पर रॉयलेट committee के उसने देख लिया था उसने देख लिया कि अब यह जो अप्राइजिंग है वह यह कैसे हम control कर सकते हैं तो उन्होंने क्या किया है, एक act passed किया, रॉयलेट committee two bills were introduced in the central legislative अब रॉयलेट committee थी ना उसने दो bill दिये, central legislation को, इसमें 6 February 1919 उन्होंने 6 February 1919 को दो bill दिये थे, अब देखते हैं, यह act कब बना था, मतलब क्या था रॉयलेट एक्ट वाज लेजिसलेटिव कॉंसिलेक्ट है, यह legislative council था, पास किसने किया था, imperial legislative council था मैंने पहले अपने लेक्टर में डिस्कुस किया है कि खुछ से, यहां कोई काम नी था होता है, मेशन जब भी कोई भी काम करना होता था तो वह कहां UK Parliament में पहले उसका proposal बेजा जाता था, फिर वहां से इसकी क्या होती थी, वहां से मनजूर हो क्याता था, फिर कुछ होता तो इसे किसने पास किया था, imperial legislative council में ने, in Delhi में, Delhi में इसे बास किया था, on 18 March 1990 को इसे हम लोग, sorry, it's officially called an article and revolutionary crime act, जो इसका main, जो इसका नाम था, जो सरकारी तोड़ पर जो नाम इसका रखा गया था, वो रखा गया था, अनौर्चली and revolutionary crime act लेकिन बाद में उसको रॉयलिट एक्स से मिशूर कर दिया था, इसे famously हम रॉयलिट एक्स कहते हैं, पर क्योंके अब मूब करते हैं, feature of rollet act, मतलब कौन से feature थे, जो इसमें डखे गे, the main, the aim of enforcing this act was to abolish revolt and a crude conspiracy against the British from India, जो main मक्सद था ना, main, main जो agenda था, इस act को enforce करने का, वो ये था कि अपराइसिंग को खतम करना है, और जितनी भी conspiracy स्टार्ट हो चुकी है, उसको, जो ब्रिटिश के खलाफ स्टार्ट हो चुकी है, उसको फतम करना है, the act empowered the government authority to arrest any suspected person without a warrant and detain him hard for up to two years without trial, अब ये जो act ये इतना empowered government को करता था, government authorities को, को अब government के अथार्टिस में police भी आ सकती है, civil persons है, वो आ सकते हैं, उनको इतनी power जेता था, कि without a warrant, वो किसी भी शक्स को पर शक्राइस को, उसको, उसक दो साल तक उसे जेल में, उसे अपने हरासत में रसेता है, without trial, फिर नेक्स जो इसकी फीचर था, it empowered the police to search public and private space without a warrant, अब पुलिस को इसने इतनी power देदी हुई थी को उसको जहां दिल चाहे, वो public area है, या वो private area है, वो सर्च कर सकती है, वारेंट के बगार है, क्योंके ये वै लीगली तोर पर क्राट दे दिया था, उन्हें पावर दे दी गई थी, कि आप जब चाहो सर्च कर सकते हो, नेक्स जो फीचर था, it also placed fear restriction on the freedom of the press, अब इसने freedom of press पर बहुँ सी restriction लगा दिया थी, इसने freedom of press पर बहुँ सी restriction लगा थी, इसने, इस एक्ट में क्या दिका गया थ आके अपनी बात आके press में क्या कर सकता है, वो शाय करवा सकता है, नेक्स जो इसका इस फीचर था, वो था, it empowered the police for secret trial of suspect, अब क्या था, कि secret trial भी आप ले सकते हो, नेक्स जो था, an indefinite ban on public gathering of any nature, और public gathering पर इसने किसी भी किसम की public gathering होती थी, उस पर क्या थी, restriction अप्लाई का दि अप्राइजिंग थी, मतब बयान कर दिया हो, कोई भी public gathering नहीं होगी, जिससे वो चाहते ही नहीं थे कि कुछ लोग कटे हो, और उसे क्या हो, अप्राइजिंग हो, उसे British के खिलाफ पर दिबाय से अप्राइजिंग हो, तो यह एडिया जो एक था, basically लिगाया ही, मुस्लमा इंडियन को कंट्रोल करने के लिए था, उनको सोचली थोड़ पर कंट्रोल करने के लिए, उनको पर प्वंदिया लगाने के लिए था, उनके फीटम को छीनने के लिए था, अब यह सारे थे फीचर, अब हम मूव करते हैं, impact of pilot actor, means एक एक बन गया है, अब उसकी impact क्या क्या The act was widely condemned by Indian leader and the public, अब क्या थी, अब क्या थी, अब इंडियन ना, तो इसे इंडियन लीडर ने accept किया था, और ना ही public ने accept किया था, the bill came to be known as black bill, तो इसी वज़ा सी कि बिल जो था, वकिस नाम से मिशूर हो गया, black bill के नाम से मिशूर हो गया, अक्सरकात हम से, यह स्वाल पू The act was passed despite unanimous opposition from the Indian member of the council, अब यह जो एक्ट था, unanimous opposition के बावजूद भी क्या था, इस act को passed कर दिया गया, इस act को implement कर दिया गया, तो उसके response में क्या हुआ, all of home design in protest, तो उसके response में क्या हुआ, फिर डिजाइन कर दिये, Indian leader ने, कहां से, इंपेडियर council से, these include मुहमद अलिजना, उ जिन्होंने design किया थे, उनमें मुहमद अलिजना शामल थे, मैडन मोहन मालगे शामल थे, और मजरूर हाग शामल थे, यह तीन बंदे जो थे, इन्होंने क्या किया था, इंपिरे कोसल से design कर दिया था, नेक्स जो इसका impact आया, civil disobedience would be offered against दाला, अब civil disobedience शिरू हो गए, इस act क response में, next देखते हैं, क्या इसके impact आया थे, फिर इसी जो act था, इसी के response में, इसी के response में क्या होबा था, एक moment शुरू होगी, जिसे हम क्या कहते है, सत्यगर moment, in for test, मुहमता गान्दी, लाजशा नेशनल वाइट सत्यगर moment against the roll attack on 6 April 1919, अब 6 April 1919 में क्या होबा कि मुहमता गान् क्या हैं, क्या क्या है, सत्यगर moment है, जिसका अब इस moment का मकसा is, कि इस moment क्या गया था, इस moment क्या कहा गया था ? यह मोर्मेट शरू हुई थी दैली में पीर, कहते हैं जब यह मोमेट शरू हुई तो इस मोमेट ने क्या केरिना शरू कर दिया अगर इस मोमेंट में कामया भी होना शरू होगए अब बुरीटिज पर प्रेशर बढ़ना शरू हो गया इंडियन का क्योंकि एक property एक moment शुरू हो चुकी थी उनके हलाव वो भी disobedience थी यह भी disobedience moment थी तो इसके response में फिर इसके response में क्या होगा कि जो British government थी उन्होंने two popular congress leaders सत्यापाल and सैफोदीन वर arrested तो इसके response में दो जो इंडियन leader थे उनको arrest कर ले गया और किसी ऐसे जगह पर लेकर कि साफोदीन बंस दो ओ कहां रही जो पहुझे है कहां पुझाब में नोगता में पहुचे वर पुझा पुम्मेट सटॉर सन्सक्राटrible। एकता दॉरा पर फोल में करना जलनावालाभाग में अग्रॉप्लेस с twisted दॉर ौर इचि हो और में में जलना तुछांची उह करना हे बनार फैर्टम्मर्लमॉसर्ड पुम्मेट करो एकता है। पूर्फिपर्टिबर्त, हम हमें अजाद करो हमारी फृर्टिम्स पर पुंदिया लगा रहे हैं इसको फस्राइब ने को फ्रिवाएं जो हमारी इन्डियन लीडर्स करता है और प्रफ्टार किया है उनको चोड़ दो इब इणे अपन फायट नोग शोरू कर दियू है हुआ होगी तैसकय ज़ू नोग भूखमाग उन लोग इसके नतीजे 12iro इस पर उपर से एक जीव सा एक्षिन शो किया गया मतलब उपर आर्मी ने तो यह ओर इंटेंस पकर गया आर्मी को बलाया गया पुझाब टैकल दैकल देश्चिविशन को टैकल करने के लिए तो यह यह था यह एक्ट और यह जो एक्ट था इसका मेंड मकसद था वह क्या करना था अपनी डोमिनेट्स को भड़करा रखने के लिए उन्होंने क्या क्या उन्होंने एक जीब सा एक्ट ले किया है जिसमानों और हिंदुों की मतलब में रिटिश इंडिया की जो थी वह सारी फ्रीडम को क्या करना चाहते थे क्रप करना चाहते थे क्या करना चाहते थे कांट्रोल करना चाहते थे वह चाहते थे कि जो भी काम हो जो भी बात हो इनकी वह हम करें मतलब जो भी इने काम हो वो अपनी डॉमिनेंट्स को बरकरार रखना चाहते थे जैसे वो दूसरे साइट पर वर्ड बार वन में अब जर्मन के हाथ उहार देते पहले तो उनको डर्ट था कहीं हमारी जो पावर है जो हमारी डॉमिनेंट्स है वो खत्म ना हो जाए तो उसको बहार रखने के लिए अजीब किसम के यह हट गंडे यूज कर रिये थे अपनी पावर को बरकरार रखने के लिए यह था डॉलोएट एक्टर ओफुली आपको समझ आया होगा अगर आपको किसी किसम के कोई क्यूरी या समझ नहीं कहीं से नहीं आया तो आप कमेंट बाक्स में पूस सकते हो तो जाते को जाते मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब कर दीजेगा अल्लाफिज प्यामान अल्लाफ